जब मुक्तार अंसारी पंजाब से उत्तर प्रदेश लाए गए थे तब भी वहाँ पर बहुत जादा उनके रुग्ण अवस्था थी जब मुक्तार अंसारी को दिल का दौरा पड़ा जैसा की बताया जाता है और उससे उनकी मृत्ति हो गई तो ये एक गंभीर विशय है और उसके बारे में एक प्रक्रिया बनी होई है प्रक्रिया ये है कि उसके बारे में मेच्जिजल जाच होगी विदिवत इंक्वाईरी होगी और उसके बारे में आख्या न्याले को भी प्रस्तुत की जाएगी लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब मुक्तार अंसारी पंजाब से उत्तर प्रदेश लाए गए थे तब भी वहाँ पर बहुत जादा उनकी रुगण अवस्था थी उनकी और बड़े बड़े अधिवक्ताओं ने मानेनी न्याले को भी अवगत कराय था कि मुक्तार अंसारी की तब्यत अच्छी नहीं है बलकि बहुत खराब है और उन्हें दिरंतर मेडिकल चिकित्सा की और इंटेवेंशन की जरूरत है उत्तर पदेश लाए गए अच्छे से अच्छी चिकित्सा विवस्ता दी गई ये अब दुर्भागे फूर्ण है कि बावजूद सर्वोच और सरस्रेश चिकित्सा के मुक्तार अंसारी को दिल का दौरा पड़ा जैसा की बताया जाता है और उससे उनकी मृत्ति हो गई देखिए मेरे समय में पहली बार ऐसा हुआ था उत्तर प्रदेश के इतिहास में कि जब माफिया के वरुद्ध एक सगन अभियान चला था और मुझे याद है जदातर जो माफिया थे या तो जेल के अंदर थे दो माफिया पे मेरी पकड़ मेरी पकड़ में नहीं आये जो और कैसे बच गए वो भी में बता दूँ एक तो मुखतार अंसारी थे वो भूमिगत हो गए थे अंडर ग्राउंड हो गए तो वो कहां है अता पता उनका कोई नहीं था आज की मतब जैसे बाद में हमारे बाद में वो मुझ पर ताओ देकर घूमने लगे थे वो ऐसी बात नहीं थे, he went underground, he disappeared and nobody knew his address, कहां है, तो फिर हम लोगों ने उनके घर की कुर्की करा दी थी, पहली बार उनके घर की कुर्की हुई थी, वो मेरे कारेकाल में, तो ये फिर हम जब हमारा कारेकाल खतम हो गया, उसके बाद समाजवादी, बसपा वगरा के पार्टी का टाइम आय और जो कुराने केशिज थे, उनमें इनका प्रसिक्रिशन हुआ है, तो ये तो करीब तीन दर्शकों से मतब चले आ रहे थे और इनकी कुकर्मों का एक नएक दिन तो आंत हो नहीं था, वो आंत हो गया और ये दूसरे आप राजियों के लिए सबख होना चाहिए, कि भई, आतंकवाजियों कभी होता है, दो से चार साल तक उनकी लाइफ रहती है, उसके बाद कब पकड़ जाया, कब खतम हो जाया, कोई छिताना नहीं.